सो है व्हाट्सअप गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि सब यहाँ पर बढ़िया होंगे और आगे भी ऐसे ही बढ़िया ही रहे। तो गाइस आज की हमारी ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, because आज की वीडियो में यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं एम परफेक्शन के बारे में कि गाइस यहाँ पर कई लोगों से यहाँ पर एम परफेक्शन होता नहीं है, जिसकी मदद से वो यहाँ पर एक भी हेडशॉट नहीं मार पाता है, चाहे वो मिड रेंज की फाइट हो या फिर शॉर्ट रेंज की फाइट हो। कोई भी यहाँ पर फाइट लेने जाता है तो उसका जो एम परफेक्शन है वो यहाँ पर सही तरह से होता नहीं है, जिसकी वजह से वो ना तो यहाँ पर अपोनेंट एनिमी को हेडशॉट मार पाता है, ओनली यहाँ पर बॉडी डैमेज से यहाँ पर मारने की ट्राई करता है, उसमें यहाँ पर अपोनेंट एनिमी होता है वो उसको जल्दी से मार देता है। तो गाइस यहाँ पर आपको एम परफेक्शन आपको कैसे करना है उसके लिए यहाँ पर कौन सी टिप्स एंड ट्रिक लगेगी, जिसकी मदद से यहाँ पर आप हर यहाँ पर एनिमी को ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर हेडशॉट मार पाओगे। कोई भी यहाँ पर वन टैप हेडशॉट हो या फिर ड्रैग हेडशॉट हो, कोई भी यहाँ पर आपको हेडशॉट मारना है तो यहाँ पर आपका एम परफेक्शन सही होना चाहिए। तो यहाँ पर एम परफेक्ट करने के लिए आपको कौन सी टिप्स एंड ट्रिक लगेगी वही यहाँ पर आज हम इस टॉपिक के वीडियो में बताने वाले हैं। तो गाइज I hope कि आपको ये जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो गाइज बिना स्किप किए वीडियो को देखना बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। तो चलिए गाइज अभी हमारा छोटे से इंट्रो के बाद हमारी ये जो वीडियो है उसको आप स्टार्ट करते हैं। सो चलिए गाइस फर्स्ट यहाँ पर आपको बताते हैं कि एम फाइव हंड्रेड और डिजर्ट ईगल में आपको एम परफेक्ट कैसे करना है, जिसकी मदद से यहाँ पर आप अपोनेंट एनिमी को बहुत ही अच्छा वाला हेडशॉट मार पाओ। तो गाइस यहाँ पर आपको डिजर्ट ईगल में और एम फाइव हंड्रेड में यहाँ पर एम परफेक्ट करना है। तो उसके लिए फर्स्ट आपको एनिमी की पोजीशन चेक करनी होगी कि एनिमी किस पोजीशन में है। अगर एनिमी यहाँ पर स्टील पोजीशन में है तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, अगर एनिमी की पोजीशन स्टील है तो वहाँ पर आपका जो एम है वो यहाँ पर पहले आपको रेड करना है। रेड करने के बाद थ्री सेकंड के अंदर यहाँ पर आपको ड्रैग करना होगा। बट रेड तो कर लोगे, बट रेड यहाँ पर आपको किस जगह पे करना है गाइस, एनिमी की यहाँ पर चेस्ट से लेके यहाँ पर जो हेड का एरिया है उसमें यहाँ पर आपका एम रेड होना चाहिए अगर एनिमी की पोजीशन स्टील है तो। अगर रनिंग में है तो वो भी यहाँ पर आपको अलग यहाँ पर प्रोसेस लगेगी। बट जब भी यहाँ पर आपके ऊपर फायरिंग कर रहा है अपोनेंट एनिमी, तब यहाँ पर आपको क्या करना है, फर्स्ट यहाँ पर आपको एम को यहाँ पर एनिमी की ओर ले जाना है और यहाँ पर चेस्ट से लेके हेड के एरिया में आपको लॉक करना है और लॉक करने के बाद थ्री सेकंड के अंदर आपको तुरंत ड्रैग कर देना है। तो गाइस यहाँ पर ऐसे आप करोगे तो डिजर्ट ईगल और एम फाइव हंड्रेड में बहुत ही अच्छे हेडशॉट मार लोगे, एनिमी की पोजीशन स्टील होगी तो। अब यहाँ पर एनिमी की पोजीशन रनिंग में है तब वहाँ पर आपको कैसे एम परफेक्ट करना है तो चलिए वो भी आपको बता देते हैं। सो गाइस यहाँ पर आपको मैं फर्स्ट एक एग्जांपल बता देता हूँ कि आपको रनिंग में हेडशॉट कैसे मारना है। तो यहाँ पर आपने एग्जांपल देखा, यहाँ पर आपको अब ऐसे रनिंग में वन टैप हेडशॉट कैसे मारना है डिजर्ट ईगल और एम फाइव हंड्रेड से। तो यहाँ पर फर्स्ट आपको क्या करना है, फर्स्ट यहाँ पर आपको एनिमी पोजीशन तो पता ही है कि एनिमी रनिंग में है। अब एनिमी किस साइड जा रहा है वो यहाँ पर आपको चेक करना है। तो हमारा एनिमी यहाँ पर राइट साइड जा रहा था, तो हमें यहाँ पर एनिमी राइट साइड जा रहा है तो हमें बाद में क्या करना है, अगर एनिमी यहाँ पर राइट साइड जा रहा है तो आपको जो एम है वो यहाँ पर एम कहाँ पर सेट करना होगा, एम कहाँ पर परफेक्ट करना होगा।
तो यहाँ पर आपको एम है वो यहाँ पर एनिमी से यहाँ पर दूर रखना है, बट थोड़ा सा हल्का सा रेड करना है। हमारा जो एम है उसके यहाँ पर आपको थोड़ा सा रेड करना है, बट यहाँ पर जो हमारा एम है वो यहाँ पर एनिमी की ओर पहले ले जाना नहीं है। हल्का से यहाँ पर आपको एम को रेड करना है एनिमी से दूर रखकर। बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे हमारा एम रेड हो जाए बाद में यहाँ पर आपको थ्री सेकंड के अंदर, जैसे यहाँ पर एनिमी जिस साइड जा रहा है उस साइड यहाँ पर आपको थ्री सेकंड के अंदर ड्रैग कर देना है। तो हमारा एनिमी है वो यहाँ पर राइट साइड जा रहा था, तो हमने यहाँ पर राइट साइड ड्रैग कर दिया, तो रनिंग एनिमी यहाँ पर वन टेप हेडशॉट डिजर्ट ईगल से लग गया। तो आपको भी यहाँ पर ऐसे ट्रिक को यहाँ पर यूज करना है और ऐसे यहाँ पर आपको रनिंग में एम परफेक्ट करना है। तो जैसे हमने बताया वैसे फॉलो कर लीजिए डिजर्ट ईगल और एम फाइव हंड्रेड में यहाँ पर आप बहुत ही अच्छे तरह से यहाँ पर एम लॉक और एम परफेक्ट कर लोगे। सो चलिए गाइस अब बात करते हैं एम एट एटी सेवन से यहाँ पर आपको एम परफेक्ट कैसे करना है, जिसकी मदद से यहाँ पर आप अपोनेंट एनिमी को वन टेप हेडशॉट ही मार पाओ, ना यहाँ पर बॉडी हेडशॉट मार पाओ। तो गाइस जब भी यहाँ पर आप एम एट एटी सेवन से यहाँ पर वन टेप हेडशॉट मारने जाते हो तो वहाँ पर आपका एम परफेक्ट सही होना चाहिए, तो यहाँ पर उसको वन टेप हेडशॉट लगता है। अब आपको एम परफेक्ट कैसे करना है, तो फर्स्ट यहाँ पर आपको जैसे हमने पहले बताया वैसे यहाँ पर आपको एनिमी की पोजीशन चेक करनी है। एनिमी की पोजीशन आपको पता चल जाए कि एनिमी स्टील पोजीशन में या फिर रनिंग में है। अगर स्टील पोजीशन में एक जगह पे खड़ा है या फिर बैठा हुआ है तो आपको एक जंप लेना है, बट जंप कहाँ पर लेना है, जंप उसकी यहाँ पर उल्टी डायरेक्शन में लेना है। मतलब कि एनिमी आपका स्ट्रेट खड़ा है तो आपको स्ट्रेट ही जंप नहीं लेना है, आपको लेफ्ट साइड जंप लेना है या फिर राइट साइड जंप लेना है। आपको पहले लेफ्ट साइड की ओर जंप लेना है। जंप लेने के बाद आपका जो एम है वो यहाँ पर आपको कहाँ पर सेट करना होगा। तो guys M eight eighty seven से जब भी यहाँ पर वन टेप हेडशॉट मारने जाते हो स्टील पोजीशन एनिमी को, तो वहां पर आपका जो एम है वो यहाँ पर एम एनिमी की बॉडी के ऊपर कनेक्ट नहीं होना चाहिए। आपका जो एम है वो यहाँ पर एनिमी से यहाँ पर थोड़ा दूर होना चाहिए, मतलब कि रेड करना नहीं है। जब भी स्टील पोजीशन में आप मारने जाते हो एम एट एटी सेवन से, तो वहां पर आपको अपना एम है वो रेड नहीं करना है, एनिमी से थोड़ा दूर रखना है। और जब भी यहाँ पर आप जंप मारने के बाद जंप जैसे ही कंप्लीट हो, बाद में आपका एम यहाँ पर एनिमी की यहाँ पर पैर, मतलब कि यहाँ पर उसके जो पाँव है उसके नीचे से आपको ऊपर की ओर ड्रैग करना है। यहाँ पर आपको एम को रेड नहीं करना है, डायरेक्टली यहाँ पर आपको नीचे से ऊपर की ओर ड्रैग करना है। तो अपोनेंट एनिमी को एम परफेक्ट यहाँ पर सही हो जाएगा और उसी सही यहाँ पर एम परफेक्ट की होने की मदद से अपोनेंट एनिमी को आप वन टेप हेडशॉट बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर आप मार पाओगे। अगर एनिमी की स्टील पोजीशन हुई तो यहाँ पर आप ये एम परफेक्ट की ट्रिक को यूज कर सकते हो। अगर एनिमी की यहाँ पर रनिंग पोजीशन है तो चलिए आपको वो भी बता देते हैं। सो गाइस यहाँ पर फर्स्ट आपको एग्जांपल बता देते हैं कि यहाँ पर जब भी एनिमी रनिंग में हो तब यहाँ पर आपको कैसे यहाँ पर उसको एम एट एटी सेवन से वन टेप हेडशॉट मारना है, यहाँ पर एम परफेक्ट कैसे करना है उस टाइम पे।
तो गाइस यहाँ पर फर्स्ट आपको एनिमी की पोजीशन चेक करनी होगी कि एनिमी की पोजीशन क्या है। अगर एनिमी की पोजीशन यहाँ पर रनिंग में है, वो यहाँ पर राइट साइड जा रहा है या फिर लेफ्ट साइड जा रहा है, तो आपको फर्स्ट यहाँ पर आपको क्या करना होगा। अगर गाइस यहाँ पर एनिमी लेफ्ट साइड जा रहा है या फिर राइट साइड जा रहा है तो फर्स्ट यहाँ पर आपको एनिमी की पोजीशन तो पता चल गई। बाद में यहाँ पर आपको एक जंप लेना है, जंप लेना है। जंप लेने के बाद आपका जो एम है वो यहाँ पर एनिमी से दूर रखना है गाइस, उसके ऊपर कनेक्ट नहीं कर देना है, उससे यहाँ पर आपको एम को दूर रखना है। और अगर एनिमी की पोजीशन यहाँ पर राइट साइड है तो सिर्फ यहाँ पर आपके फायर बटन को यहाँ पर आपको नीचे से लेकर राइट साइड की ओर ड्रैग करना है, तो यहाँ पर आपका एम परफेक्ट भी इसमें हो जाएगा। साथ ही में यहाँ पर अपोनेंट एनिमी को एम एट एटी सेवन से वन टेप हेडशॉट भी लग जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, सिर्फ यहाँ पर एनिमी की पोजीशन चेक करनी है। अगर एनिमी यहाँ पर लेफ्ट साइड में होता, मतलब कि लेफ्ट साइड की ओर जा रहा होता है, तो तब भी यहाँ पर आपको एक जंप करना है। जंप करने के बाद एम यहाँ पर एनिमी से थोड़ा दूर रखना है और यहाँ पर दूर रखने के बाद एनिमी की पोजीशन यहाँ पर आपको पता चल गई कि लेफ्ट साइड जा रहा है, तो जैसे यहाँ पर हमारा जंप कंप्लीट हो, हमारा एम यहाँ पर एनिमी से थोड़ा दूर हो, बाद में यहाँ पर डायरेक्टली आपका जो फायर बटन है उसको यहाँ पर आपको नीचे से लेफ्ट साइड की ओर ड्रैग कर देना है, तो वहाँ पर आपका एम परफेक्ट भी हो जाएगा। साथ ही में यहाँ पर अपोनेंट एनिमी को वन टेप हेडशॉट भी लग जाएगा। तो गाइस यहाँ पर एम एट एटी सेवन में हमने जैसे आपको बताया वैसे यहाँ पर आपको कॉपी दैट करनी है इस ट्रिक को, और जो आपका एम परफेक्शन है उसको यहाँ पर आपको बेटर बनाना है। तो आई होप कि आपको ये जो पूरी ट्रिक है वो यहाँ पर आपको अब समझ में आ गई होगी। सो आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दीजिए। एक लाइक से मेरे को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, तो एक लाइक तो मार ही दीजिए। और गाइस आपको ऐसा लगे कि अपने फ्रेंड को भी ये वीडियो शेयर करना चाहिए तो अपने फ्रेंड को भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए, बिकॉज वो भी यहाँ पर अपना एम परफेक्ट सही कर पाए और यहाँ पर अच्छी तरह से अपोनेंट एनिमी को वन टेप हेडशॉट मार पाए। तो अपने फ्रेंड को भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब मार दीजिए। पास में दिखने वाला जो बेल आइकन है उसको जल्दी से ऑल पे सेट कर दीजिए, ताकि इन फ्यूचर में हमारी जो भी न्यू वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल पाए। और गाइस अभी तक आपने हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट में फॉलो नहीं किया तो जल्दी से हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट में फॉलो कर लीजिए। लिंक यहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ से जाकर हमें फॉलो कर सकते हो। वहाँ पर आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट हो गेम से रिलेटेड, वन टेप हेडशॉट, कोई भी ट्रिक से रिलेटेड, तो वहाँ पर हमें मैसेज कर सकते हो, आपको उसका आंसर भी मिल जाएगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड जय हिंद।